जैन बच्चों, क्लास टेंथ में mathematics में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है quadratic equation और हमारा जो आज का टॉपिक है वो है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, मतलब द्विघात सूत्र। हमें उसको प्रूव करके दिखाना है। इससे पहले जितने भी आपके quadratic equation रहे थे, मतलब द्विघात समीकरण रहे थे, हमने ये सीखा था कि उनके दो मूल निकाले जा सकते हैं। अब उन दो मूलों या दो रूट्स को जो निकालने के तरीके हमें पता थे पहले से, वो था मध्य पद विभाजन, जिसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग भी कहते हैं। और एक और हमने तरीका, एक और हमने फॉर्मूला सीखा था इसी चैप्टर में, वो हमारे पास था पूर्ण वर्ग बनाने की विधि। ये जो दो तरीके थे, इन दोनों तरीके से हम किसी भी द्विघात समीकरण के दोनों मूलों को ज्ञात कर सकते हैं। अब हम यहां पर एक तीसरा तरीका पढ़ने वाले हैं, जिसको हम कहते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला या द्विघात सूत्र। ये सूत्र भी हमें मदद करता है किसी द्विघात समीकरण के दोनों मूलों को ज्ञात करने के लिए। आपको मैं पहले भी समझा चुका हूं कि किसी भी द्विघात, कोई भी अगर द्विघात समीकरण दिया है, जरूरी नहीं है कि हम उसके दोनों के दोनों मूलों को ज्ञात कर सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि उनके दोनों के दोनों मूल वास्तविक ना हो, जिसको हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों के दोनों मूल वास्तविक हो, जिनको हम ज्ञात कर सकते हैं, जिनके लिए हमारे पास मध्यपद विभाजन या पूर्ण वर्ग बनाने की विधि पहले से है। तो हम सबसे पहले यहां पर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या होता है उसको देख लेते हैं। अगर आपके पास ये एक द्विघात समीकरण है, मैं लिखता हूं यहां पर a x square b x plus c equal to zero. आपको पता है कोई भी जो द्विघात समीकरण है वो उसका जो एक यूनिक तरीका होता है लिखने का, वो होता है ये a x square plus b x plus c. एक उदाहरण के तौर पर ले लेते हैं, जैसे मैंने यहां पर लिखा two x square plus three x minus one equal to zero. अगर इन दोनों को कंपेयर करोगे तो पता चलेगा ए आपका टू के बराबर है, बी आपका थ्री के बराबर है और सी आपका माइनस वन के बराबर है। तो जो भी समीकरण आप इस तरीके से लिखोगे उसको हम द्विघात समीकरण कहेंगे। और एक चीज और, द्विघात का मतलब जिसकी घात कितनी हो, दो हो। तो यहां x की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, जिसको कि हम कहते हैं घात यहां पर दो है। इतनी चीज हम पहले से भी पहले से ही जान, जानते हैं। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि द्विघात सूत्र होता क्या है। द्विघात सूत्र होता है x equal to minus b plus under root d over two a और दूसरा होता है x equal to minus b minus square root d over two a क्योंकि किसी भी द्विघात समीकरण के हमारे पास ज़्यादा दो मूल हो सकते हैं तो उन दोनों मूलों को निकालने का ये तरीका होता है। अंतर सिर्फ़ यहाँ प्लस और यहाँ माइनस में है। अच्छा इसको हम सिंगल टर्म में लिख सकते हैं, minus b plus minus under root d over two a. ठीक है? तो ये जो है द्विघात सूत्र है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जो कि किसी भी द्विघात समीकरण के दोनों मूलों को ज्ञात करने के लिए अप्लाई किया जाता है। अच्छा इसमें एक डी आ रहा है टर्म। तो जब भी आपको किसी भी द्विघात किसी भी quadratic equation के लिए, द्विघात समीकरण के लिए मूल ज्ञात करने हैं तो सबसे पहला काम आपका होता है आपको डी निकालना होता है। डी जिसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. इस डी को कहते हैं हम विविक्त कर, ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ विविक्त कर, या फिर हम उसको डिस्क्रिमिनेंट भी कहते हैं। ये हम इसको डिस्क्रिमिनेंट भी कहते हैं। ठीक है, तो हमारे पास ये फॉर्मूला आया कैसे? हमने क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली लिख लिया है, ये फॉर्मूला आया कैसे, उसको, उसके लिए हमें पूरा एक प्रूफ यहाँ पर देखना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज समझा दूँ, अगर मेरे पास ये एक द्विघात समीकरण है, मुझे इसके दोनों मूल ज्ञात करने हैं, तो सबसे पहले मुझे d निकालना पड़ेगा और फिर उसके बाद मुझे ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर मैं इसी क्वेश्चन को लेता हूँ, तो ये क्वेश्चन हमारे पास, अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करता हूँ तो आपको पता चलेगा कि आपका जो a है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है, टू है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का घात मतलब कोफिशिएंट कितना है, a, तो a किसके बराबर हो गया, टू। ऐसे ही x के साथ तीन है, यहाँ x के साथ b है, तो b किसके बराबर हो गया, तीन, और यहाँ अचर पद मतलब कांस्टेंट टर्म माइनस वन है, यहाँ पर अचर पद c है, तो आपके पास c कितना हो गया, माइनस वन। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, जो भी द्विघात समीकरण आपको दे रखा है उस द्विघात समीकरण को quadratic जो इक्वेशन है उसके जो जनरल फॉर्म है उसके साथ कंपेयर करके ए बी सी आपको निकालना है, जो मैंने यहाँ पर आपको निकाल कर दिखा दिया है। अब इसके बाद क्या काम है कि सबसे पहले आप निकालेंगे डी। ध्यान रखना, डी जिसको कहते हैं विविधकर या डिस्क्रिमिनेंट, इसका क्या यूज है वो मैं समझा देता हूं आपको। पहले हम निकालते हैं b square minus four a c.
B कितना है देखेंगे हम थ्री, तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर, फोर, ए कितना है टू और सी कितना है माइनस वन। इसको सॉल्व करते हैं। थ्री का स्क्वायर कितना आ गया नाइन, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, फोर टू का कितना हो गया एट, और हमारे पास ये कितना आ गया सेवनटीन। तो d हमें क्या बताता है, मैं आपको पहले से बता चुका हूं कि जो भी आपके पास द्विघात समीकरण दी होती है, या तो उसके दोनों के दोनों मूल जो है वो वास्तविक होंगे या फिर अवास्तविक होंगे, मतलब वास्तविक नहीं होंगे। तो हमें कैसे पता लगे कब वास्तविक है और कब वास्तविक नहीं है? अगर आपका जो d है, जिसको हम विविक्तकर कहते हैं या डिस्क्रिमिनेंट, अगर वो पॉजिटिव आता है, जैसे धनात्मक आता है, जैसे ये आपका धनात्मक आ गया ना, तो इस उस पर्टिकुलर जो द्विघात समीकरण है उसके दोनों के दोनों मूल वास्तविक कहलाए जाएंगे। तो आप यहां बोलोगे मूल वास्तविक वास्तविक होंगे, ये पहली चीज। अच्छा, अगर मान लो डिस्क्रिमिनेंट आपका जीरो आता है, मतलब विविधकर आपका जीरो आता है, तब क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि तब भी जो दोनों के दोनों मूल हैं, याद रखें यहां, तब भी दोनों के दोनों मूल आपके वास्तविक होंगे, पर वो एक जैसे होंगे। ठीक है, ये याद रखें आप, एक जैसे होंगे। मतलब अगर पहला मूल दो है तो दूसरा मूल भी दो होगा। और यहां पर पॉजिटिव में क्या होता है, दोनों के दोनों मूल वास्तविक तो होंगे पर भिन्न होंगे, अलग अलग होंगे। मतलब एक अगर मूल आपका दो आ रहा है तो दूसरा मूल आपका तीन हो सकता है, चार, कोई और संख्या हो सकती है, दो नहीं हो सकता। तीसरी कंडीशन क्या है कि अगर आपका जो d है वो ऋणात्मक आता है, मतलब नेगेटिव आता है, तो हम कहेंगे कि मूल वास्तविक नहीं होंगे। मूल वास्तविक हम यहां पर कहेंगे नहीं होंगे। और मूल वास्तविक नहीं होने का मतलब यह है कि आप उसके मूल ज्ञात ही नहीं कर सकते हो। तो d जैसे ही नेगेटिव आ जाएगा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, आपको सिर्फ लिखना होता है कि मूल वास्तविक नहीं होंगे, बस वहीं पर छोड़ देना होता है। लेकिन अगर d आपका पॉजिटिव आए या फिर d आपका जीरो आए तो d निकालने के बाद आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना पड़ता है, जो कि मैं अभी इसके बाद करके दिखाता हूं। तो कैसे, अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा एक्चुअल फॉर्मूला है जो कि मूल निकालने का होता है, ये वाला फॉर्मूला हम अप्लाई करने वाले हैं। तो ये वाला फॉर्मूला मैं अप्लाई करके दिखाता हूं। क्या है ये formula, x equal to minus b है ना, तो मैं लिखता हूं यहां पर x equal to minus b, b हमारे पास कितना है, b हमारे पास है तीन, plus minus under root d कितना है हमारे पास, जो मैंने यहां निकाल के दिखाया है वो है seventeen over two multiply a, a कितना है हमारे पास, a है हमारे पास है टू। तो इस तरीके से मैं इसको लिखूंगा माइनस तीन plus minus under root seventeen over two two ज़ा ये हो गया फोर। तो अब क्योंकि हमें पता है कि यहाँ प्लस माइनस है तो मैं अलग अलग करके भी दिखा सकता हूं इसको। कैसे दिखाऊंगा, मैं कुछ ऐसे करके दिखाता हूं आपको। X equal to, एक तो लिखूंगा मैं माइनस तीन plus root seventeen plus root seventeen over four, और दूसरा लिखूंगा x equal to minus three minus root seventeen over four. तो इस तरीके से हमारे पास ये दो मूल हमने ज्ञात कर लिए। तो ये हमारे पास है द्विघात सूत्र या क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जिसको यूज करके आप किसी भी द्विघात समीकरण के दोनों मूलों को आसानी से निकाल सकते हैं, दोनों रूट्स को आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। अब अगली वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो फॉर्मूला है ये बना कैसे, मतलब इस फॉर्मूले के प्रूफ को हम अगले क्वेश्चन में, अगले वीडियो में सीखेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो वाकई तो इसको शेयर जरूर करें, लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. जय हिंद।